हेलो बच्चों, वेलकम टू नभी एजुकेशन, आज का आपका कंफ्यूजन है फॉर्दर एंड फार्दर, फॉर्दर और फार्दर में क्या डिफ्रेंस है, दोनों के यूज में, दोनों के मीनिंग में, क्या डिफ्रेंस है, आज आपके इसी कंफ्यूजन को क्लिया करेंगे कि यह फॉर्दर और फादर क्या है यह फॉर्दर और फादर यह ऐसे वर्ड जो हम सेंटेंस में एड़र्व या एड़्जेक्टिव यूज करते हैं ओके अप इन दोनों में क्या डिफरेंस है इन दोनों को हम हम रिप्लेस एक दूसरे की जगह पर क्यों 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 कि फॉर्दर का यूज करते हैं हम सिंबॉलिक डिस्टेंस के लिए फिगरेटिव या मैटेफॉरिकल डिस्टेंस यानि प्रतिकात्मक यानि इमेजिनेटिव जिसको की हम गिन नहीं सकते जिनकों की हम मेजर नहीं कर सक के ऐसे डिस्टेंस के लिए हम फुर्दर का यूज करते हैं यानि ऐसी दूरी ऐसा डिस्टेंस जिसको की हम मेजर कर सकते हैं ना आप सकते हैं अब आपको सब्सक्राइब दोनों की क्या मीनिंग है को इसे दूरी ऐसा डिस्टेंस जिसको कि हम मेजर कर सकते हैं दोनों के यूस को हम सेंटेंस से संजेंगे जिसको आपको जिससे आपको इन दोनों का जो डिफरेंस है वो एकडम क्लियर हो जाएगा पर देखें, my friend needs further instructions, क्या मतलब हुआ, मेरे friend को जरुवत है, और आगे के और instructions की, यानि further instructions के लिए और ज्यादा, और आगे instructions के लिए यहाँ पर फॉर्दर का use किया गया है, तो यह क्या हुआ, आपका symbolic distance हुआ, कोई आपका physical distance नहीं हुआ, यानि और ज्यादा आगे instructions के लिए उसको समझाने की जरुवत है मेजे friend को, ठीक है, clear हुआ देखें इससे, next देखें, I will help you further, मैं आपकी आगे help करूँगा, यानि आगे time में, आगे life में जब आपको जरुवत होगी, तब मैं help करूँगा, यानि यहाँ भी कोई ऐसी physical दूरी, show नहीं हो रही है, ठीक है, let us discuss this further, चलिए इस बारे में और आगे discuss करते हैं, और ज्यादा और आगे discuss करते हैं, यानि किसी बात को और आगे समझते हैं, उसके बारे में discuss करते हैं, तो यहाँ further का use हुआ है as a symbolic distance, I will contact my agent for further information, मैं अपने agent को contact करूँगा, किस लिए, और आगे और ज्यादा information साथ करने के लिए, क्या sense आया, और ज्यादा और आगे की informations को जानने के लिए, मैं अपने agent को contact करूँगा, I want to see further improvement in my son's studies, मैं देखना चाहता हूँ अपने बेटे की studies में और ज्यादा और आगे improvement सुधार देखना चाहता हूँ, यानि पढ़ाई में और आगे में improvement या सुधार देखना चाहता ह ठीक है, further information can be obtained from the head office, और आगे की information जानने के लिए, आप head office में से उसको प्राप्त कर सकते हैं, यानि आगे की information प्राप्त की जा सकती है, head office से, देखा आपने कहीं भी in sentences में कोई ऐसी physical distance दूरी को शोनी किया गया है, बलकि किसी बात को और आगे सोचने के लिए, समझने के ल इस further का use किया गया है, यानि की प्रती कात्म दूरी, यानि इमेजिनेटिव, वहाँ पर distance शो रहा है, कोई physical distance शो नहीं हो रहा है, अब देखे, अब देखते हैं, हम further का use, इसे कहते हैं further, इसे बोलते हैं further, इसको भी further बोलते हैं, लेकिन थोड़ा सा, इसके meaning को समझने के ल ठीक है, यानि की दूरी, distance, जिसको हम नाप सकते हैं, the farther you go, जितनी आगे तुम जाओगे, the more farms and fields you will see, उतने ही ज्यादा तुम farms, खेतों को, fields को, farms को देखोगे, यानि जितने तुम आगे जाओगे, जितनी दूर तुम जाओगे, उतने ही दूर तुम farms और fields को तेखोगे, उतनी दूर, मैंने जितना expect किया है, उससे ज्यादा दूर है, is farther to residence than I expected, यानि मेरी university residence से, मेरी आशा से ज्यादा दूर है, मेरी hope से ज्यादा दूर है, is farther ज्यादा दूर है, घर से, residence से, जितना कि मैं उसको hope करता हूँ, expect करता हूँ, shall we go farther, क्या हम आगे जाएंगे, यानि क्या हम और आगे दूर जाएंगे, you are too much tired to work, to walk farther, तुम बहुत ज्यादा ठके हो, कि तुम और दूर आगे नहीं चल सकते, two or two का means होता है, negative sense में आता है, कि तुम इतना ज्यादा tired हो, ठके हो, कि तुम और आगे दूर नहीं चल सकते, her company is farther down that street, उसकी कंपनी street से, सणक से और down नीचे और दूर है, यानि कि और ज्यादा दूर है उस street से, आपने देखा कितने short period में हैं, कितने tricky examples से आपको further or farther, इन दोनों का difference, confusing difference एकदम clear हो गया हो, अब आपको इन दोनों को use करने में, sentence में जब आप use करेंगे, तो आपको कभी भी further or farther को use करने में, कोई doubt नहीं होगा, so please keep watching and please keep sharing my videos, bye bye. हुआ जया हुआ झाल